डियर स्टूडेंट्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Bioeducators में। आज का हमारा टॉपिक है identification of poisonous and non poisonous snakes. देखिए, जो विषहीन या जो विषैले सर्प होते हैं उसको हम आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर आपको एक वार्निंग ये भी दे दूँ कि आप इस तरह का काम जो है बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि जो स्नेक्स होते हैं वो आपको इतना मौका या इतना समय नहीं देंगे कि आप उनको पकड़कर उनका आइडेंटिफिकेशन करने बैठ जाएं। तो केवल ये आपके नॉलेज के लिए मैं यहाँ पर बता रहा हूँ कि जो स्नेक्स होते हैं उनकी मार्फोलॉजी को देखकर हम ये बता सकते हैं कि स्नेक जो है वो पॉइजनस है या नॉन पॉइजनस है। आजकल जो मॉडर्न जो बुक्स आ रही हैं उसमें पॉइजनस की जगह वेनोमस जो है लिखा गया है, तो इससे आप कंफ्यूज ना हो। देखिए, सबसे पहले हम जो है स्नेक्स की जो टेल है उसको स्टडी करेंगे। जो हमारा पहला जो करेक्टर है वो जो स्नेक्स हैं उनकी हम टेल को लेकर स्टडी करेंगे। अगर देखिए स्नेक्स की जो टेल है वो अगर फ्लैट टेल है, जैसे मैंने यहाँ बनाया हुआ है, और लेटरली कंप्रेस्ड है, दोनों साइड से वो कंप्रेस्ड है, फ्लैट है, तो इस प्रकार के जो स्नेक्स हैं वो सी स्नेक्स कहलाते हैं और जनरली ये जो है मेराइन स्नेक्स होते हैं और ये हंड्रेड परसेंट जो है पॉइजनस होंगे। देखिए, दूसरी तरफ अगर हम टेल को देखें और टेल अगर हमारी स्नेक की जो है वो सिलेंड्रिकल है, सिलेंड्रिकल जो टेल है मतलब धीरे धीरे पीछे की ओर वो पतली होती जा रही है, तो इस प्रकार के जो स्नेक्स होते हैं वो लैंड स्नेक्स होते हैं और यह स्नेक जो है पॉइजनस और नॉन पॉइजनस दोनों प्रकार के हो सकते हैं। अब यहाँ पर इसको फिर फर्दर आइडेंटिफिकेशन की आवश्यकता होती है। टेल को स्टडी करने के बाद हम जो है स्नेक्स के जो बेली जो स्केल्स होते हैं या उनकी जो वेंट्रल साइड पर जो स्केल्स होते हैं उनको हम यहाँ पर स्टडी करेंगे। देखिए, अगर स्नेक्स की बेली पर जो है स्केल्स जो है बहुत छोटे-छोटे हैं और यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, स्केल्स का साइज छोटा है और वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, समान रूप से उसकी बेली पर वितरित हैं, तो ऐसे स्नेक जो हैं वो नॉन पॉइजनस होंगे। ऐसे स्नेक जो है वो नॉन पॉइजनस होंगे।
दूसरा अगर देखिए हम यहाँ पर बेली जो स्केल्स हैं उनको देखें तो यहाँ पर देखिए Belly scales जो हैं बड़े बड़े हैं। इनको हम यहाँ पर बड़े जो Belly scales होते हैं उनको हम Shields भी बोल देते हैं, Shields के नाम से भी जानते हैं। लेकिन ये Shields हैं या जो वेंट्रल स्केल्स हैं या Belly scales हैं पूरी बॉडी को जो है कवर नहीं कर रहे हैं। साइड में आप देख रहे हैं कि छोटे छोटे स्केल्स और भी हैं। तो इस प्रकार का अगर स्केल्स का डिस्ट्रीब्यूशन है तो हमारा इस जो स्नेक है वो भी नॉन पॉइजनस ही होगा। देखिए इस फिगर में आप देखेंगे कि जो स्केल्स हैं, जो Belly scales हैं, अगर वो एंटायर बॉडी पर, एंटायर वेंट्रल सरफेस को कवर कर रहे हैं, जैसा कि इस फिगर में आप देख रहे हैं कि जो स्केल्स हैं वो पूरी बॉडी को कवर कर रहे हैं, तो इस प्रकार का स्नेक जो है वो पॉइजनस और नॉन पॉइजनस दोनों प्रकार का हो सकता है। इसका फिर फर्दर आइडेंटिफिकेशन की आवश्यकता होती है। अब इसको फर्दर आइडेंटिफाई करने के लिए हम स्नेक्स के हेड पर पाए जाने वाले स्केल्स को स्टडी करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि स्केल्स जो है वो जो रेप्टाइल्स का करेक्टरिस्टिक फीचर होता है। स्केल्स को हम हिंदी में सल्क के नाम से जानते हैं और सरीसृप में सल्क का पाया जाने वाला पाया जाना एक उनका प्रारंभिक लक्षण है। देखिए हेड पर पाए जाने वाले स्केल्स को हम स्टडी करेंगे तो देखिए हेड अगर स्नेक का ट्रायंगुलर है, ट्रायंगुलर इन शेप, तिकोने आकार का है और उस पर जो स्केल्स हैं वो बहुत छोटे छोटे हैं। देख रहे हैं यहाँ पर ब्लू कलर से मैंने स्केल्स बनाए हैं और ये स्केल्स बहुत छोटे छोटे हैं। हेड रीजन पर आई है और एक नॉस्ट्रिल है। आई और नॉस्ट्रिल के बीच में कोई भी पिट नहीं है, तो ऐसे जो स्नेक्स होते हैं वो pitless viper कहलाते हैं और यह पॉइजनस होते हैं। मैं एक बार फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ कि हेड रीजन अगर इनका ट्रायंगुलर है, हेड रीजन पर स्केल्स का साइज बहुत छोटा छोटा है और यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है कह सकते हैं हम। हेड रीजन पर आई और नॉस्ट्रल दोनों प्रेजेंट है, लेकिन इनके बीच में आई और नॉस्ट्रल के बीच में कोई भी प्रकार का कोई भी पिट प्रेजेंट नहीं है। तो इस प्रकार के जो स्नेक्स हैं वो pitless viper कहलाएंगे, क्योंकि इनमें पिट नहीं है, एक Loreal pit होता है जो कि आई और नॉस्ट्रल के बीच में पाया जाता है। तो अगर यह जो Loreal pit है अगर यह एब्सेंट है तो ऐसे जो स्नेक्स हैं वो pitless viper के नाम से जाने जाएंगे और ये हमेशा पॉइजनस होते हैं।
देखिए दूसरी कंडीशन में आप देखेंगे कि यहाँ पर जो हेड है वो ट्रायंगुलर नहीं है, तिकोने आकार का नहीं है, लेकिन यहाँ पर नॉस्ट्रिल और आई के बीच में एक Loreal pit पाया जा रहा है। ये ये Loreal pit है। Loreal pit जो है एक विशेष प्रकार का थर्मो रिसेप्टर की तरह काम करता है। और अगर ये नॉस्ट्रिल हैं और जो नॉस्ट्रिल और आई के बीच में हमने देखा कि एक Loreal pit प्रेजेंट है और जो स्केल्स हैं वो भी स्मॉल इन साइज हैं, तो यहाँ पर जो स्नेक होगा वो Pit viper होगा और ये भी जो है पॉइजनस होता है। अब देखिए इस प्रकार का हमको अगर हेड दिखाई दे रहा है कि हेड जो है वो ट्रायंगुलर हो सकता है और ट्रायंगुलर नहीं भी हो सकता है, और इस पर जो स्केल्स पाए जा रहे हैं वो लार्जर इन साइज, बड़े हैं साइज में, आकार में बड़े होते हैं, और इनके आई और नॉस्ट्रिल के बीच में अगर Loreal pit प्रेजेंट नहीं है तो ऐसा स्नेक जो है वो पॉइजनस या नॉन पॉइजनस दोनों प्रकार का हो सकता है। देखिए जो बड़े स्केल्स हैं वहाँ पर हमने इनको Shields के नाम से लिखा है, इसमें आप कंफ्यूज नहीं करेंगे। एक बात मैं और आपसे यहाँ पर शेयर करना चाहूँगा, अभी मैं बीच में इंटरप्ट कर रहा हूँ कि 300 स्नेक स्पीसीज जो हैं इंडिया में पाई जाती हैं। जो टोटल स्नेक स्पीसीज हैं इंडिया में वो लगभग 300 हैं, जिसमें से अबाउट 70 जो स्पीसीज हैं, जो 70 जो जातियां हैं सर्पों की, वो पॉइजनस हैं। और लगभग हर साल 20 से लेकर 30 हज़ार तक व्यक्तियों की मृत्यु जो है स्नेक के काटने से हो जाती है। तो देखिए अगर ये Shields बड़े हैं और Loreal pit प्रेजेंट नहीं है हेड पर, और स्नेक जो उनके जो नॉस्ट्रिल और आई है उसके बीच में Loreal pit प्रेजेंट नहीं है, और हेड पर पाए जाने वाले जो Shields हैं या स्केल्स हैं वो लार्जर इन साइज हैं, बड़े हैं आकार में, तो वो स्नेक पॉइजनस और नॉन पॉइजनस दोनों प्रकार से हो सकता है। इसको फिर फर्दर आइडेंटिफिकेशन की आवश्यकता होती है। अब हम यहाँ पर जो स्नेक्स के जो डोर्सल, जो डोर्सल साइड और अपर साइड, डोर्सल और वेंट्रल साइड पर पाए जाने वाले जो जॉज हैं, या हम कह सकते हैं कि जो इनके अपर जॉ और लोअर जॉ है उन पर पाए जाने वाले स्केल्स को हम स्टडी करेंगे। तो ये उसको स्टडी करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर स्नेक के मिड डोर्सल लाइन पर इस प्रकार की एक हेक्सागोनल स्केल्स की प्लेट है तो ये स्नेक जो है पॉइजनस होगा। देखिए मैंने लिखा हुआ है हेक्सागोनल Vertebrals कहेंगे। यहाँ पर वर्टिब्रल जो है वो भी स्केल्स की तरह ही होते हैं, Vertebrals इनको हम कह देते हैं, और ये जो स्नेक है वो Krait होगा। देखिए इस फिगर को स्टडी करें हम तो देखिए यहाँ पर जो है इसके अलावा हेक्सागोनल प्लेट्स तो उनके मिड डोर्सल लाइन पर हैं। इसके अलावा जो इनका वेंट्रल व्यू या इनके जो लोअर जॉ है, लोअर जॉ पे जो पाए जाने वाले जो स्केल्स हैं वो infra labial scales कहलाते हैं। और इन infra labial जो स्केल्स हैं उनके साइज जो है अलग-अलग होते हैं। अगर देखिए यहाँ पर जो चौथा infra labial scale है वो अन्य infra labial scale से बड़ा है, तो ये हमारा जो स्नेक है वो Krait होगा। अगर देखिए इसके अपर जॉ पर पाए जाने वाला जो सुप्रालेबियल शील्ड है या स्केल्स हैं, अगर तीसरा सुप्रालेबियल जो शील्ड है या स्केल है वो आई और नॉस्ट्रिल को टच कर रहा है, स्पर्श कर रहा है, तो ऐसा स्नेक जो है वो पॉइजनस स्नेक होगा और इसको हम Cobra के नाम से जानेंगे। तो यहाँ पर तो हम स्टडी कर रहे हैं कि अपर जॉ पर पाए जाने वाले जो स्केल्स हैं, इसलिए इसको हमने कहा Supra labial scale, ध्यान रखेंगे आप। और यहाँ पर हम स्टडी कर रहे हैं इनके लोअर जॉ पर पाए जाने वाले जो स्केल्स हैं, इनको इसलिए हम बोलेंगे infra labial scales. मुझे लगता है कि आप यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। तो यहाँ पर जो लेबियल स्केल्स हैं, infra labial scales हैं, उनके साइज जो है अलग-अलग प्रकार के हैं और चौथा जो infra labial scale है वो सबसे बड़ा है। तो ये जो करेक्टर होता है Krait स्नेक का। यहाँ पर हम अपर जॉ को स्टडी कर रहे हैं। अपर जॉ पर जो पाए जाने वाले जो स्केल्स हैं या Shields हैं उनको हम Supra labial Shields बोलते हैं। और यहाँ पर जो तीसरे नंबर का जो, ये देखिए तीसरे नंबर का जो स्केल है या शील्ड है वो लार्जेस्ट इन, इन साइज होगा और वो जो है आई और नॉस्ट्रिल को स्पर्श भी करेगा। तो इस प्रकार का जो स्नेक है वो Cobra स्नेक होता है। इसको हम Naja naja के नाम से भी जानते हैं। इसका साइंटिफिक नेम जो है Naja naja है। और Naja naja का एक करेक्टरिस्टिक फीचर और होता है कि इसमें जो है एक चश्मे के आकार का जो स्पेक्टिकल मार्क भी देखने को मिलता है। अगर इन सब के अलावा कोई भी करेक्टर, ऐसा कोई करेक्टर मौजूद नहीं है तो उसके बाद फिर स्नेक वो नॉन पॉइजनस होगा। तो ये बहुत ही इजी वे में मैंने यहाँ समझाने की कोशिश की है कि कैसे हम स्नेक को जो है आइडेंटिफाई कर सकते हैं। लेकिन आप इस तरह की प्रैक्टिसेस बिल्कुल भी करने की कोशिश नहीं करिएगा, क्योंकि स्नेक आपको कभी भी इतना मौका नहीं देगा कि आप उसके पास जाकर या उसको पकड़कर जो है उसको आइडेंटिफाई करना शुरू कर दें, क्योंकि स्नेक जो है वो खुद भी बहुत जो है ह्यूमन बीइंग से डरते हैं और अपने बचाव के लिए वो आपको बाइट भी कर सकते हैं।
तो ये आपके लिए बहुत यूजफुल वीडियो होगा। Thank you very much for watching my video. आप अपने फ्रेंड के साथ इन सबको वीडियोज को शेयर करें। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो उसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके सब्सक्राइब करने से या लाइक करने से हमको अगले वीडियो बनाने के लिए काफ़ी एनर्जी मिलती है। Thank you very much.